बकसर की नारायनपूर पुलिस को बड़ी काम्याभी मिली है नारायनपूर पुलिस ने छोटे डोंगर इलाके में तीन नकसलियों को गरफतार किया है बता दें कि DRG की टीम नकसल विरोधी अभियान के तहत सर्च ओपरेशन पर थी इसी दोरान तीन संदिक्द लोगों को पकड़ा गया, फूस्ताश में पकड़े गए लोगों ने बताया कि पुलिस और जनता को नुकसान पहुंचाने के लिए उन्होंने छोटे डोंगर मढ़ुनार्ग मार्ग में चहरा मोड के पास प्रेशर बम IED को छिपा कर रखा हुआ था जिसके बाद मौके से IED को निस्प्रे किया गया तीनों नकसली पूर्वी बस्तर डिविजन के अमदई एरिया कमेटी के सदसे बताये ज़ा रहे हैं जो कई नकसली गत्विदियों में शामिल रहे धमतरी में 6 फरवरी से आंगनबाडी कारेकरता और सहाई का प्रदर्शन कर रहे हैं रोजाना प्रदर्शन के जरिये आंगनबाडी कारेकरता सरकार को चेतानी में लगे हैं इसी कड़ी में आंगनबाडी कारेकरताओं ने आकरोश ट्रेली निकाली जो गांधी मैदान से शेहर के परमुख मारगों से होते हुए घड़ी चौक पहुची महिलाओं ने करीब 20 मिनट तक नैशनल हाईवे पर बैट कर प्रदर्शन ठीकिया जिससे यातायात व्यवस्था चर्मरा गई सूचना मिलने पर पहुची प्रिस्टासनिक टीम ने प्रदर्शन क्यारियों को समझा बुजा कर मौके से हटाया बीजेपी किसान मोरचा ने बिजली पानी की परेश्यानी को लेकर कलेक्टरेट में प्रदर्शु थिया इस दौरान बड़ी संख्या में बीजेपी कारिकरता मौझूद रहे प्रदर्शन के दौरान बीजेपी किसान मोरचा जिला ध्यक्ष श्रसी ने बेरिकेट लांगने की कोशिस की जिससे वे मामुली रूप से घायल हो गए बीजेपी कारिकरता किसानों के लिए पानी और बिजली उपलब्ध करानी की मांग कर रहे हैं बीजेपी युवा मोरचा ने जिला मुख्याले के बस स्टेंड पर ग्रह मंत्री तामरद्वज साहु का पुतला फूंका युवा मोरचा ने भयाथान मंडल के अध्यक्ष अमन प्रताप पर हुए हमले के विरोध में प्रदर्शन किया बीजेपी युवा मोरचा का आरोप है की राजसरकार के संदरक्षन की वज़ह से 36 गट में अपराद शरम पर है आज जो हमने पुतला जलाया है एस प्रदेश में बढ़ते गुंडागर्दी माफिया राज और जो खनन को लेकर 36 गट में जो कमिशन की स्थिती बनी है और हमारे युवा मोरचा के साथी तानाखार के सुरजपूर के मंडल अद्यच के उपर जान लेवा हमला हुआ कल रात को उनके पैरों को कुछला गया इसके विरोध में पूरे 36 गट में युवा मोरचा आज तामरदच सहू का पुतला धहन कर रही है इसी क्रम में आज इवा मोरचा कोंडगाउं ने भी कोंडगाउं सहर में ग्रिय मंत्री का पुतला धहन किया धमतरी जिले के परेवा डीह में 52 एकड घास जमीन पर उद्यानी की महाविद्याले बनाने की तयारी चल रही है प्रशासन जमीन अधिगर्ण करने की तयारी कर रहा है लेकिन ग्रामीन जमीन अधिगर्ण का विरोध कर रहे हैं ग्रामीनों का कहना है कि पश्वों के चरने और शास्किये योजनाओं के लिए गाउं में जगह नहीं है ऐसे में महाविध्याले के लिए जमीन नहीं दे सकते गाउं की सरपंच का आरोप है कि प्रशासन ने उन पर दबाव डाल कर दस्तावेजों में हस्ताप्षर करवाया है फुलहाल प्रशासन मामले में जांच के बाद आगे की कारवाई की बात कह रहा है 2021 को इस्तिहार जारी किया गया था उद्यानी की महाविध्याला के लिए जिसमें गाउंवाले पंचाय द्वारा जानकारी दिया गया था कि हमारे पास जो जमीन है चारागाह, समसान गाट और गठान के लिए है इसके तरिक तक कोई जमीन नहीं है उसके बात फीर से पेशी बुलाया गया, पेशी में भी वही अपति दर्ज कराया गया 31 जन्वरी 2023 को सियो स्वाब द्वारा सरपंच और सचीव को बुला करके दबाव पूर्ण प्रस्ताव लिया गया, जिस प्रस्ताव के विरुद में दो फरवरी को पंचायत यवंग्राम विकास समिती उनाव अपाये और आने के बाद उस प्रस्ताव को निरस्त किये गया 31 जन्वरी को जन्पस सियो सर के द्वारा सचीव और सरपंच दोनों को बुलाया गया लगभग साड़ी गयारा बजे और दबाव पूर्णा बात रखके मेरे और सचीव द्वारा सहमती पत्र में साइन लिया गया पंचाथ प्रस्ता हुआ था उसमें कोई भी पंच सामती नहीं जदाय थे नहीं जी गाओं माले को जानकारी हम लोग पंचायत में बात करके दिये थे 27 जिल सासन के द्वारा धंटरी जिला में अध्यान की मावी टैला के घुख्षना की गई है उसके लिए कम से कम 50 जिकर सास की रिक्ट जिमीन का उसकता होती है पूरे जिला में हमको कहीं नहीं मिला परिवादे में बावन इकर के एससास की वोविच नांकित किया गया है और उक्ट जमीन को उद्धान की महाविट जाले के लिए प्रापर करेक्टर मोडे के द्वारा आदेशित किया गया है जी अब ग्रामिनों ने अलग-अलग अपने तर्क दिया किसे ने कहा कि हमारे पास अन्य निश्टार के लिए जमीन की कमी होगी तो उसके लिए मैंने टुरंत ही वहाँ उसकारिसित्र को डेख लेए टैसिलडार बैडम को निडेशित किया है कि एक बार और जांच कर ले चु पिर्दा गाओं में संसकार महिला स्वयं सहायता समुह ने विश्व महिला दिवस का रिशाला और समान समारोह का आयूचन किया जिसमें पदमश्री फूल बासन बाई यादव ने बतोर मुख्यधित्य शुर्कत की जन समुह को संबोधित करते हुए उन्होंने जीवन के सं पूल बासन बाई यादव ने कहा कि उनके जीवन का मकसद महिलाओं को सशक्त बनाकर समाज की मुख्यधारा से जोनना है जगदलपूर में जिला विदिक सेवा प्राधिकरण ने जाटम गाउं में विदिक जागरुकता शिविर लगाया शिविर में जिला जज और प्राधिकरण की अध्यक्ष आलो कुमार ने गाउं के लोगों को विदिक सेवाओं की जानकारी दी लोगों को उनके मौलिक अधिकारों और कर्थवियों को लेकर जागरूप करते हुए जरूरी कानूनी जानकारियां भी दी गई सरकारी योचनाओं और महलाओं के कानूनी अधिकारों कе बारे में भी लोगों को बताया गया